हाई फ्रेंड्स मेरा नमें सेयद गाले और आप देख रहे हैं सेयद यूजियकेशन तो आज हम इसमें जानेंगे कि आप अपने कॉलर आईडी को स्क्रीन को कैसे चेंज करते हैं तो हमें इसके लिए एक आप की ज़रुत पड़ेंगे वो आप अपने प्लेश्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं जैसे कि देखा सकता हूँ मैं कि आपको कि प्लेश्टोर पे आप सर्च बटन पर क्लिक कीजिए और आइफोन एक्स कॉल स्क्रीन ये सर्च कीजिए इसके अंदर आपको पहला आप दिखेगा वो पहले आप पे आप क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं इसका लोगो हमने ये पहले से अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लिया है अब हम इसे ओपन करेंगे जैसा कि देख सकते हैं आप ये ओपन हो रहा है कॉलर डॉट लाइव इसके बाद हम गेट स्टार्टेड बटन पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह हमें इंटरफेस दिखाई देता है इसके बाद हमें कुछ यहाँ पर्मीशन देनी पड़ती है वो पर्मीशन आप दीजिए गो टू ग्राइट बटन पर क्लिक कीजिए अलाव बटन पर इसके बाद क्लिक कीजिए अलाव पर्मीशन को ओके क्लिक कीजिए notification में इसे enable कर दीजे allow button पर इसके बाद आप देख सकते है add आईए इसे close कर दीजे इसे चालो होने में थोड़ा वक्त लग सकता है internet connection हमें चाहिए थोड़ा सा इसके बाद आप देख सकते हैं कि इसमें कई सारे templates है इस templates का आप अपने मर्जी के अनुसार इसक में इस्तेमाल कर सकते या फिर अपने गैलरी में से कोई वीडियो या फोटो ले सकते इसके बाद मैं आपको एक लेके दिखाता हूँ allow button पर click कीजिए और कुछ इस तरह हमें call दिखाए देगा इसकी brightness हम बड़ा देते अब इसे apply करने के लिए हम apply button पर click करेंगे इसके बाद for all income calls पर click करेंगे downloading में थोड़ा समाई ले सकता है internet speed के मताबिक download complete हो चुका है इस से हम close करेंगे हम आप back ले लेंगे और आप जैसे कि देख सकते कि mine button पर click करने के बाद हम call all पर set करेंगे all context के लिए अब हम back लेंगे और कोई दूसरे mobile से या phone से इस number पर हम call करेंगे और देखेंगे कि किस तरह इसमें caller screen change होती है तो जैसे कि अब देख सकते हैं हमने call लगाया है तो इस तरह से हमें caller screen दिखाई देती है इसे caller को receive करने के लिए हमें swipe दिया जाता है हम swipe करेंगे तो हमारा call connect हो चुका है हम इस से दूसरे phone से बाते कर सकते हैं इसका interface को इस प्राकार दिखाई देता है speaker, keyboard इस तरह हमें दिखाई देता है हम इसे close करकर बंद कर देंगे और इस तरह अपने mobile को ज़्यादा attractive तरीके से दिखा सकते हैं तो आज की वीडियो में इतना ही like कीजे, comment कीजे और हमारे चैनल को subscribe कीजे Thank you for watching